EduSeeker में आप सभी का स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले एक बहुत बड़ा क्लेम करने जा रहा हूं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। तक कि आपने जितनी भी टेस्ट सीरीज या कोई MCQ सॉल्व किए होंगे, चाहे वो ऑफलाइन चाहे वो ऑनलाइन, सबसे ज़्यादा एडवांस और डेप्थ में जो MCQs किसी टेस्ट सीरीज में मिलेंगे वो इसी टेस्ट सीरीज में मिलने वाले हैं। अब मैं अपने इस क्लेम को जस्टिफाई करने के लिए आपको एक चीज़ बता दूं कि आपको पता है कि हमारे चैनल पर फुल एनालिसिस वीडियोस पड़ी है जिसपे हमने पूरा डिटेल एनालिसिस कर रखा है एनटीए के पेपर्स का, और उसमें हमने बताया था कि हमने ढूंढ लिया है कि एनटीए कहाँ से क्वेश्चन बना रहा है। आपको हमने पेज नंबर दिखाया, बुक के स्क्रीनशॉट दिखाए, बताया कौन से पैराग्राफ से कौन सी लाइन से क्वेश्चन बनने। तो हमें अब एनटीए के सोर्सेज पता है कि कहाँ से बना रहा है। हमने उन सारे सोर्सेज की लिस्ट निकाली और अपने भी कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज ऐड किए और वहाँ से जाकर हमने डेप्थ में ये टेस्ट सीरीज बनाई है। कौन कौन से सोर्सेज है उसकी लिस्ट आपके सामने रही है। सिर्फ 40 नहीं और बढ़ते हैं आगे, ये लिस्ट लंबी है, 25 नहीं और बढ़ते हैं आगे। टोटल 30 बुक्स को हमने यूज़ किया है इस टेस्ट सीरीज़ को बनाने में। इतना टाइम लगा, इतने दिन रात मेहनत की कि वीडियोस भी नहीं बना पा रहा था मैं आपके लिए। यही वजह से थी क्योंकि मैं ये चीज़ अचीव करना चाहता था अपनी टीम के साथ, और हमारी टीम ने दिन रात एक करके ये चीज़ को अचीव करके दिखा दिया कि बड़ी से बड़ी बुक, चाहे वो ऑक्सफोर्ड की है, सेज की है, पियर्सन की है, सबको उठाया, अच्छे से रीड किया, फिर जाकर टेस्ट बनाने शुरू किए। ये टीम वर्क से ही पॉसिबल था। शुक्रिया उनका भी जिन्होंने इतना साथ दिया इस टेस्ट सीरीज को फाइनली एग्जिस्टेंस में लेकर आने के लिए। सिर्फ सोर्सेस नहीं, अपने क्लेम को एक और तरीके से जस्टिफाई करूंगा। ये अब तक की मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज होगी। एनटीए का syllabus उठा लो, लगभग 240 के आसपास आपको सारे टॉपिक्स मिलेंगे। उन सभी टॉपिक से हमने कोई ना कोई क्वेश्चन बनाए हैं, एक नहीं कितने, 3 4 5 5 क्वेश्चन होंगे एक एक टॉपिक से। मतलब आप जब इस टेस्ट सीरीज को पूरा सॉल्व कर दोगे, पूरा syllabus जो है आपका कवर हो जाएगा। और वही नहीं, इसके साथ हमने कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स देखे जो एनटीए पूछ रहा था, जैसे स्टेट, सोवरेनिटी, ग्लोबल जस्टिस के, लेनिन का कभी पूछ लिया, राम मोहन रॉय का पूछ लिया। ये क्या है, ये आउट ऑफ syllabus पार्ट है। एनटीए कर रहा है ऐसी चीज़ें कि syllabus में इतने टॉपिक ऑलरेडी है, फिर भी कुछ ना कुछ क्वेश्चन जो है बाहर से आ रहे हैं जो डायरेक्टली हमारे syllabus के साथ रिलेटेड नहीं। हमने ऐसे टॉपिक्स को भी पिक किया है और वो भी ऐड कर दिए। मैंने 4-5 टॉपिक्स की एग्जाम्पल दे दी है। अगर अभी भी आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, एक चीज़ और बताता हूँ। आपको पता होगा हम JRF booster MCQ video लाते हैं एग्जाम से 3-4 दिन पहले। उसमें हम क्या करते हैं, हम आपको 100 क्वेश्चन MCQ के प्रोवाइड कराते हैं। आपने ये वीडियोस देखी होगी और हमारा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है इस वीडियोस में, और हमने प्रूफ भी दिया था आपको एनालिसिस वाली वीडियोस में कि 2 या 3 MCQ इस वीडियो से रियल एग्जाम में आते ही आते हैं। हंड्रेड एमसीक्यू की वीडियो होती है, पर्पस अचीव करना यही होता है कि दो या तीन क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ जाएं, और वो दो या तीन एग्जाम में आ जाते हैं। हमने प्रूफ भी एनालिसिस वाली वीडियो में दिया था। अगर आप सोचिए हंड्रेड एमसीक्यू की वीडियो में दो या तीन एमसीक्यू आते थे, ये पूरी टेस्ट सीरीज में हज़ार एमसीक्यू है। अब पॉसिबिलिटी इमेजिन करो कितने क्वेश्चन आने के चांसेस बढ़ सकते हैं। इसके साथ इसको Advance Mock Test Series का नाम क्यों दिया गया है? ये शॉक प्रूफ मॉक टेस्ट है। इसका मतलब क्या होगा, जून जैसे एग्जाम में शौक लगा था ना देखकर कि एनटीए ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इतना टफ पेपर भी डाल सकता है, कहीं से भी कोई गुगली क्वेश्चन आ रहा है, स्टेटमेंट वाले बड़े-बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं, मल्टीपल कोडेड जो है ऑप्शंस आ रही है, लेंथी पेपर हो गया, टाइम मैनेजमेंट नहीं हो रहा, पूरी तरह से क्वेश्चन भी अटैम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं, ये शॉक प्रूफ बना देगा। ऐसे जून जैसे एग्जाम आज के बाद आपको शौक नहीं देंगे जब आप इस टेस्ट सीरीज़ को कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि हम आपकी तैयारी को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने वाले हैं इस टेस्ट सीरीज़ के ज़रिए। क्या है इस test series? Multiple coded option जैसे आपको बहुत सारे मिलेंगे, मतलब पांच स्टेटमेंट दे दी और अब उसमें से चूज़ करना है ए बी सी सही है, डी ई सही है, सी बी सही है, ए बी सी डी कौन सा सही है। तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन होते हैं, इसलिए आपकी पहले ही इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करा दी जाएगी। बाकी भी हमने सारा पैटर्न कवर किया है, chronological order, assertion reason, S one S two, statement one, statement two के question, match the following question, जो एन टी ए स्टैंडर्ड पूछता है वो सारा कवर किया है। लेकिन मल्टीपल कोडेड ऑप्शन को हमने इस बार ध्यान में रखा है, क्योंकि एनटीए वो क्वेश्चन जो है इंक्रीज कर रहा है, स्टूडेंट्स को हैंडल नहीं हो पाते वो क्वेश्चन, उनको डायरेक्ट क्वेश्चन करने की आदत है, और अब से आपकी आदत वो हम बदल देंगे और आपको बना देंगे शॉक प्रूफ, बिल्कुल जून जैसा शौक नहीं लगने वाला। अब बात करते हैं ये टेस्ट सीरीज आपके लिए लाइफलाइन कैसे है, इतनी ज़रूरी क्यों है करनी, क्यों सॉल्व करने चाहिए मॉक्स। बहुत सारे पी वाई क्यू कर लिए, बहुत पढ़ लिया, बहुत किताबें पढ़ ली, बहुत नोट्स पढ़ लिए, अपने पढ़ लिए, कहीं और से भी पढ़ लिए, बहुत वीडियोस देख ली, ऐसा क्यों करना है मैंने अटैम्प्ट? उसकी एक वजह होती है। आपने पी वाई क्यू कर लिए, कंसेप्ट पढ़ लिए, थ्योरीज पढ़ ली, सब कुछ कर लिया, सारा कुछ आपने अपने दिमाग में रख लिया, लेकिन आपने प्रैक्टिस किया अच्छे से? कितना प्रैक्टिस किया उन सब चीज़ों को? एक उदाहरण बताऊं, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अंबेडकर की इन बुक्स को लगाओ, सोचो, वीडियो को पॉज करो, देखा एकदम आंसर आया दिमाग में? क्या आया आंसर? नहीं आया। अगर वो आंसर नहीं आ रहा है तो इसकी वजह यही है कि आपने पढ़ लिया है लेकिन प्रैक्टिस नहीं किया। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा एग्जाम में पेपर देने में। सिर्फ कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, रियल एग्जाम में सही सही आंसर करके आओगे, गलतियों की गुंजाइश जो है वो कम हो जाएगी। सो थ्योरी नहीं पढ़ते जाना, इसलिए क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना। ये टेस्ट सीरीज यही कराएगी, प्रैक्टिस करा करा कर बहुत सारे फैक्ट्स की, कंसेप्ट्स की, थ्योरीज की आपकी जो लर्निंग है उसको और भी ज़्यादा कंसोलिडेट कर देगी, ताकि आपको भूलने के चांसेस कम रहे।
अब बात करते हैं कुछ बेसिक फीचर की इस टेस्ट सीरीज़ में क्या क्या है। जैसे होते हैं हमारी टेस्ट सीरीज़, आपने अगर कोई पहले ली है तो वही बेसिक फीचर इसमें ही मिलेंगे। लीडर बोर्ड रैंकिंग आपको मिलेगी, आपको पता चलेगा कि जो और भी स्टूडेंट्स दे रहे हैं इस टेस्ट को उनकी स्कोर कितनी है, वो कितना अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं, तो आपको अपनी पोजीशन के बारे में पता चलता है। कट ऑफ बेस्ड इवैल्यूएशन आपको पता चलेगी कि आप कट ऑफ पास कर पा रहे हो कि नहीं, क्योंकि अगर इस टेस्ट की कट ऑफ पास करने लगे तो आप एग्जाम में कॉन्फिडेंस से बैठो, और अगर इन मॉक टेस्ट की कट ऑफ पास नहीं हो रही है तो आपको और मेहनत करनी पड़ेगी। इसमें टॉपिक वाइज आपको स्ट्रेंथ एंड वीकनेस पता चल जाएगी कि आपके टॉपिक कौन से जो अच्छे तैयार हो रखे हैं और कौन से टॉपिक आपके अच्छे तैयार नहीं है, कहाँ पर मेहनत करने की ज़रूरत है। जब आप टेस्ट को सबमिट करते हो एक रिपोर्ट आएगी, वो मैं आपको लाइव डेमो में दिखाने वाला हूँ कैसे चीज़ें वर्क करती है। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलेगी, एक ऑप्शन की नहीं सारे ऑप्शंस की। जो गलत है वो गलत क्यों है, जो करेक्ट है वो करेक्ट क्यों है, ये सारी एक्सप्लेनेशन आपको इसके साथ मिलने वाली है। अब इसकी प्राइसिंग और अर्ली बर्ड ऑफर की बात करते हैं। इसका ओरिजिनल प्राइस जो रहेगा वो है वन थाउजेंड। कैसे? हर एक मॉक टेस्ट हंड्रेड क्वेश्चन का है और हम ले कि एक मॉक टेस्ट के हंड्रेड रुपीज़ भी प्राइस हुए तो ओरिजिनल प्राइस कितना होना चाहिए, वन थाउजेंड होना चाहिए। लेकिन हम अर्ली बर्ड ऑफर में जितनी इसकी वैल्यू है, जो रीजनेबल भी वैल्यू है, हम उससे भी कम दे देते हैं। कितनी मेहनत भी की है, लेकिन हम चाहते हैं कि स्टूडेंट्स तक ये चीज़ पहुंचे। इसका अर्ली बर्ड ऑफर क्या होनी चाहिए? क्या नौ सौ रुपये की होनी चाहिए, आठ सौ की, सात सौ की, छः सौ की, पाँच सौ की होनी चाहिए अर्ली बर्ड ऑफर प्राइस, चार सौ की होनी चाहिए? नहीं, कितने की होनी चाहिए? वो होगी टू नाइन्टी नाइन की टिल फाइव DECEMBER। जो इस टेस्ट में एनरोल करेगा टू नाइन्टी नाइन के ये दस मॉक टेस्ट की टेस्ट सीरीज़ जो है उन्हें मिल जाएगी। और यही प्राइस पाँच DECEMBER में बाद में फोर नाइन्टी नाइन का हो जाएगा। फोर नाइन्टी नाइन पे हम कैप कर देंगे, इससे ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़ाएंगे, क्योंकि हमें भी लगता है कि हमेशा एक डिस्काउंटेड वैल्यू पर चीज़ मिलनी चाहिए स्टूडेंट्स को। और सबसे बड़ी बात, इस टेस्ट सीरीज़ की वैलिडिटी कोई दो या तीन मंथ नहीं है, इस टेस्ट सीरीज़ की वैलिडिटी बारह मंथ है, यानी पूरा साल आपके अकाउंट में रहने वाली है। जितनी मर्जी बार अटैम्प्ट करो कोई रोक नहीं है, इसमें किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि एक बार कर सकते हो या दो बार कर सकते हो या वैलिडिटी दो तीन महीने की नहीं है। बारह मंथ की वैलिडिटी है। आप हज़ार बार भी किसी टेस्ट में अपेयर होना चाहते हो, बार बार अपेयर होते रहिए, कोई टेंशन नहीं है, किसी तरह का कोई लॉक नहीं लगाया गया यहाँ पर। अब लाइव डेमो देखते हैं और हमारी वेबसाइट पे चलते हैं कि कैसे ये चीज़ें वर्क करती हैं। जैसे आप हमारी वेबसाइट eduseeker डॉट इन खोलेंगे तो आपको कुछ इस तरह का पेज, होम पेज हमारा दिखाई देगा। और ये टेस्ट सीरीज़ के कॉलम में ये फर्स्ट जो test series advance mock test series, आप इसमें जाकर एनरोल करना है। ये वैसे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा और सीधा ये डिस्क्रिप्शन में जब आप आ, क्लिक करोगे तो ये वाला पेज आपको खुलता हुआ दिखाई देगा। यहाँ से सारी जो है इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो। इसमें जो जो टेस्ट है वो कौन कौन से है, कितने क्वेश्चन है, कितने मिनट तक चलने हैं, ये सारी चीज़ें डिटेल आप यहाँ से देख सकते हो। ओके, तो इसमें एनरोल करने के लिए आप बाय नाउ पे क्लिक करोगे। अगर आपका अकाउंट हमारी वेबसाइट पे है तो वहाँ से आप ईमेल पासवर्ड भर सकते हो। अगर आपका नहीं है तो आप साइन अप कर सकते हो। सबसे आसान काम है साइन इन विद गूगल करो, पासवर्ड याद रखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती उससे। तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल है वो दिख जाएगी और बाय नाउ पर आप दोबारा क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट के पेज पर ये ले जाएगा और यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो यूपीआई से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, किसी भी वे में। पेमेंट करने के बाद आप यहाँ से भी जा सकते हो गो टू कलेक्शन में, या फिर आप जाओगे माई कलेक्शन में सीधा, क्योंकि आपने माई कलेक्शन में जो कुछ भी हमसे परचेज़ किया होता है वो यहाँ पर आ जाता है। तो टेस्ट सीरीज़ के कॉलम में जाओगे, ये आपको टेस्ट सीरीज़ दिखाई देगी और क्लिक करोगे और किसी भी टेस्ट में आप अपेयर हो सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो। तो मैं ये स्टार्ट कर रहा हूँ पॉलिटिकल थ्योरी का टेस्ट। इंस्ट्रक्शन आगे इसको आप रीड कर लेना, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चन जो है शुरू हो जाएंगे आने। टाइम यहाँ पर चल रहा होगा, ठीक है। आप इस टाइम को पॉज भी कर सकते हैं अगर आपको डिस्टर्बेंस आती है, घर पे कर रहे हो या कोई और, तो उसमें आपके ये टेस्ट को पॉज करके दोबारा से कंटिन्यू कर सकते हो। तो चलिए इसको मैं जस्ट दिखाता हूँ आपको कि ऐसे सॉल्व करते था। मैं हालांकि क्वेश्चन रीड नहीं कर रहा हूँ, मैं सीधे बस अटैम्प्ट करते जा रहा हूँ, ठीक है, ये दिखाने के लिए। आप क्वेश्चन देख रहे हो कि कैसे कैसे आ रहे हैं। जैसे ये जे एस मिल की लिबर्टी के बारे में आ गया, तो एक दो तीन चार सात में क्या आ गई है, स्टेटमेंट आ गई है। अब इनको आपने करेक्ट आंसर देखना है, तो आपको पढ़ने में टाइम लगेगा। आप चार स्टेटमेंट बैठ के पहले रीड करो, फिर देखो कि वो जे एस मिल के लिबर्टी के साथ एसोसिएट कर रहे हैं, सही स्टेटमेंट है भी या नहीं, फिर उनमें से ऑप्शन चूज़ करो। इसलिए ये क्वेश्चन लेंथी होते हैं और जब आप रियल एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपसे टाइम मैनेज नहीं हो पाता अच्छे से। तो वही टाइम हमने यहाँ पर मैनेज करना है, वो चीज़ सीख लेनी है। दूसरी बढ़िया बात ये भी होगी कि आराम से आप चीज़ें पढ़ पाओगे, क्योंकि डार्क थीम ने हमने वेबसाइट बनाई है। उसका रीज़न ये है कि आपकी आंखों में स्ट्रेन नहीं पड़ेगा। दो घंटे तक आपने इस टेस्ट सीरीज़ को बैठ के देना है, इसलिए आपकी आइज़ की केयर की भी इंपॉर्टेंट रखते हुए इसको डार्क थीम में ही रखा है टेस्ट को। तो इसको अटैम्प्ट करते जाते हैं ऐसे ही दिखाने के लिए आपको। और एक चीज़ और इसमें ध्यान रखना कि ये जो होते हैं ना टूल, इसको और ज़्यादा यूज़ कीजिए, यूटिलाइज़ कीजिए। रियल एग्जाम में भी करने होते हैं। मान लीजिए ये क्वेश्चन में मैं श्योर नहीं हूँ कि इसका आंसर क्या है, तो मैं save and mark for review कर दूंगा, ठीक है। और ये मुझे बता देगा कि आपने इसको दोबारा देखने के लिए आना है। अगर आपका माइंड चेंज हुआ तो मैं इसको, मान लीजिए मैं यहाँ पर हूँ, कहीं और पे हूँ, तो मैं सीधा यहाँ पर आऊँगा और मैं वापस आकर अगर मैं माइंड चेंज होता है कि नहीं इसका आंसर तो ये, तो मैं चेंज कर लूँगा, ठीक है। तो आपके सारे ये ग्रीन होने चाहिए, जिस पे आप श्योर नहीं हो उस पे आपके ये वाले होने चाहिए, पर्पल वाले। रियल एग्जाम में शायद कोई और कलर होगा तो आपने उस कलर का भी ध्यान रखना है। तो ऐसे करते जाना है, क्योंकि बार बार आप कैसे ढूंढोगे, आपको याद आएगा मैंने तो वो क्वेश्चन चेंज करना है यार, उस क्वेश्चन में क्या था, कहाँ गया क्वेश्चन, ढूंढते रहोगे टाइम वेस्ट होता रहेगा। सीधा आपने क्लिक करना है। तो ये सारे टूल को यहाँ से ही सीख लोगे तो रियल एग्जाम में भी दिक्कतें नहीं आएंगी। तो अभी मैं इस टेस्ट को सबमिट करने जा रहा हूँ ऐसे ही जस्ट आपको दिखाने के लिए कि सबमिट करने के बाद क्या-क्या आता है, ठीक है।
फॉर एग्जांपल इसको अभी हम सबमिट कर देते हैं। तो सबमिट करने के बाद आपको ये जो है पूरी रिपोर्ट मिल जाएगी यहाँ पर। तो अगर कोई क्वेश्चन मेरे ज़्यादा अच्छे से एक्यूरेसी से ठीक हुए होते तो वो मेरी स्ट्रेंथ बन जाते, क्योंकि मैंने जस्ट एक आपको रफली दिखाने के लिए किया है। तो मेरे कोई क्वेश्चन ज़्यादा अच्छे ठीक नहीं हुए तो ये वीकनेस में मुझे शो कर देगा कि देखिए लिबर्टी के टोटल छः क्वेश्चन थे, मैंने एक ही करेक्ट किया है, एक्यूरेसी सेवनटीन परसेंट है, तो इसलिए ये स्ट्रेंथ नहीं बनती। कम से कम फोर्टी या फिफ्टी परसेंट से ऊपर जाता तो ये स्ट्रेंथ बनने लगती। तो इस तरह से आपको टॉपिक वाइज सारी डिटेल भी यहाँ पर मिल जाती। यहाँ से आप टेस्ट को री अटैम्प्ट कर सकते हो और यहाँ से आप सोल्यूशन दे सकते हो। सोल्यूशन में आपको सारा मिल जाएगा कि ये आंसर जो था इसमें क्या गलती थी, इसकी एक्सप्लेनेशन भी आपको डिटेल मिल जाएगी। जैसे ये था तो ये बता रहा है रेड कलर, ठीक है, कि ये मैंने अटैम्प्ट किया था लेकिन राइट आंसर ये था। और ये बाकी की स्टेटमेंट भी बताएगा मुझे कि बाकी की स्टेटमेंट में क्या था, बी क्यों फॉल्स था, ये स्टेटमेंट कैसे ट्रू हो रही है। तो ये है डिटेल एक्सप्लेनेशन जो आपको मिलती जाएगी। यहाँ से नेक्स्ट नेक्स्ट करके आप एक्सप्लेनेशन देखते सकते हो, डिटेल में वो भी मिलती जाएगी। एक चीज़ इसमें ध्यान रखना कि अगर आप सिर्फ क्वेश्चन को रीड ही करना चाहते हो, अटैम्प्ट करने का मन नहीं है, वैसे अटैम्प्ट करना चाहिए आपको टेस्ट, उससे आपकी तैयारी अच्छी होती है। तो आप सिर्फ एक क्वेश्चन को अटैम्प्ट करके सबमिट करके सीधा ही सोल्यूशन देख सकते हो अगर आपको लगता है कि मेरे पास टाइम कम है। तो इन सब चीज़ों का भी आप ध्यान रखना। इसी के साथ मैं अलविदा लेता हूँ। ग्यारह दिसंबर को कहीं पर लिख कर रख लीजिए कि this is my J R F day. कहीं पर भी बोर्ड पे, स्टिकी नोट्स पर उसको रोज़ देखना है जब तक आप ग्यारह दिसंबर के एग्जाम के लिए अपेयर नहीं हो जाते, क्योंकि वो आपको फोकस रखेगा, डेडिकेट बनाए रखेगा, मोटिवेट रखेगा। चलिए इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं यह टेस्ट सीरीज़ आपको पसंद आएगी। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर आप एनरोल कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू. आपको एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट. बाय.